पटना जिले से इस वक्त की बड़ी खबर जहां दो साल का एक बच्चा मिला कोरोना पोजेटीब जिससे इलाके में हड़कम्प मच गई है पटना से सटे नौबदपूर के सेंभपूरा गाउं के एक परिवार में दो साल के एक बच्चे का कोरोना पोजेटीब रिपोर्ट आने के बाद हरकत में आई अस्थानिय परसाशन ने पूरे गाउं को सील कर दिया है हम लोग वहीं पर पहुंचे हैं वहां हम लोगों ने यह पता लगाने की कुस्स की है कि जो पोजेटीब के साया है वो पिछले 20 से 25 दिनों के अंदर उनका क्या-क्या अभी वर्तमान में क्या इस्तिति है और सांथी आप देख रहे हैं कि जो यह गाउं है इस गाउं को हम लोग पूरा तरह से प्रतिबंदित चत्र घोसित करते हुए पूरे इसको सील करवा हैं और अभी हम लोग पूरा इस गाउं को सेनेटाइज करेंगे और यहां के लोगों को भी हिदाद दिया गया है कि वह अभी होम कुरंटाइन है आईसोलेटेड रहे और जो भी स्वास्विभाग का जो इस रोव से बचाओ के लिए जो भी गाइडलाइन है उसको प्रोपर तरीके से पालन करें